Hello students, welcome to Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आप सभी का आज की इस पाठ्य योजना की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं यहाँ पे स्टूडेंट्स संस्कृत की पाठ्य योजना। तो वीडियो अगर आप लोगों को हेल्पफुल लगे, आप लोगों को लाभ मिले इस वीडियो से, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए। और ऐसी वीडियो देखने के लिए अगर आप लोगों को किसी भी विषय का और किसी भी क्लास का पाठ्य योजना का वीडियो देखना है या फिर सूक्ष्म शिक्षण पाठ्य योजना की वीडियो देखनी है, तो आप लोग रोशन की क्लास यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबा के रखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो, और आज की वीडियो संस्कृत की है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको पाठ्य योजना लिखना है, पाठ्य योजना संख्या। जिस पेज से आप पाठ्य योजना बनाना स्टार्ट करेंगे उसके बीचों बीच इस तरीके से पाठ्य योजना संख्या लिख दीजिएगा। नेक्स्ट आपको विद्यालय का नाम लिखना है, देखिए लिखा गया है विद्यालय नाम। नेक्स्ट कक्षा लिखनी है जिस क्लास के लिए आप ये पाठ्य योजना बना रहे हैं। दिनांक है, ये वैसे जो आज का प्रकरण है वो आप छः सात दोनों क्लासेस में पढ़ा सकते हैं। दिनांक लिखना है जिससे ये पता चलता है किस डेट में आपने कौन सी पाठ्य योजना पढ़ाई। कालांश अपने अनुसार लिखिएगा, कालांश और चक्र सेम होते हैं, दोनों चीज़ों में कंफ्यूज मत होइएगा। कहीं कहीं कॉलेजेस में कालांश लिखवाते हैं, कहीं कहीं पे चक्र लिखवाते हैं, दोनों का मतलब एक ही होता है। पीरियड जिस भी पीरियड में जाता है उसकी नंबरिंग करनी होती है। पहले में गए तो पहला लिखे, दूसरे में गए दूसरा लिखे, तीसरे में गए तीसरा लिखे, चौथे में गए तो चौथा लिखे। जिस भी पीरियड में जाएंगे उसको लिखिएगा। दिवस लिखने की जरूरत नहीं होती, लेकिन कहीं कहीं लिखने के लिए बोलते हैं, जैसे रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, इस तरीके से दिवस लिखिएगा। विषय है आपका संस्कृतम, यानी कि संस्कृत। अवधि यहाँ पे लिख दीजिएगा, जो भी आपको समय दिया जाए, चालीस मिनट पैंतालीस मिनट, जो भी आपको समय दिया जाए वो लिखिएगा। और आज का जो हमारा देखिए प्रकरण है वो है प्रकरणम वर्ण परिचय। वर्ण परिचय। अब आता है सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य का आपका मतलब होता है कि आपका जो विषय होता है उसको पढ़ाने के बाद बच्चों को आप क्या सिखाना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं, उनके अंदर किस प्रकार का डेवलपमेंट करना चाहते हैं, इस आपका क्या उद्देश्य है ये विषय पढ़ाने का। तो इसमें कम से कम चार से पाँच पॉइंट और मैक्सिमम आठ से दस पॉइंट लिखना होता है। तो यहाँ पे वीडियो में दो थोड़ी देर के लिए आपको रोक दे रहा हूँ, आप आराम से चारों पॉइंट देख के लिख लीजिएगा, फिर से वीडियो आगे प्ले कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देखिए पहला पॉइंट है छात्रेषु संस्कृत व्याकरणस्य प्रति रुचि उत्पादनम, यानी कि छात्रों की संस्कृत विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना। इसी तरीके से ये चार पॉइंट है, आप चारों पॉइंट को देख के आराम से लिख लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं हम, आगे की तरफ अगर बढ़ें तो विशिष्ट उद्देश्य हेडिंग आता है आपका। विशिष्ट उद्देश्य हेडिंग के अंतर्गत आपका जो टॉपिक होता है, जैसे हमारा आज का क्या टॉपिक है, वर्ण यहाँ पे परिचय। तो वर्ण परिचय टॉपिक पढ़ाने के बाद बच्चों को आप क्या सिखाना चाहते हैं, उनके अंदर किस प्रकार का नॉलेज डेवलप करना चाहते हैं, इसके बारे में वर्ण विशिष्ट उद्देश्य हेडिंग के अंतर्गत कम से कम दो से तीन पॉइंट और मैक्सिमम पाँच से छः पॉइंट लिखना होता है। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया है, पहला पॉइंट जैसे लिखा गया है, मैं बता दूँ आप लोगों को, छात्र छात्रेस्य वर्णस्य ज्ञान प्रदानम।
आराम से एक मिनट में रोक दे रहा हूँ वीडियो, आप आराम से चारों पॉइंट लिख लीजिएगा, तब मैं प्ले करूँगा, जिससे आप लोग ये कहते हैं ना कि वीडियो काफ़ी तेज़ी से भागता है और हम लिख नहीं पाते हैं, तो रोक के लिख लिया करिए आप लोग, ठीक है। थोड़ी देर वैसे भी मैं रोक दे रहा हूँ आप लोगों को, देख के आराम से लिख सकते हैं, और नहीं भी लिख पा रहे हैं तो वीडियो को पॉज करके लिख लीजिएगा आप आराम से। और अगर पीडीएफ चाहिए आप लोगों को तो Roshan Ki Class टेलीग्राम चैनल से जाके इसकी पीडीएफ फ्री में डाउनलोड कर लीजिएगा। टेलीग्राम पे जाइएगा, Roshan Ki Class सर्च करिएगा, वहाँ पे आपको बारह तेरह सौ के आसपास सब्सक्राइबर मिलेंगे, उसमें जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब आता है आपका शिक्षण सहायक सामग्री। शिक्षण सहायक सामग्री के अंतर्गत आपको उन सभी सामग्रियों के बारे में लिखना होता है जिसकी सहायता आप शिक्षण कार्य करने के लिए अपने कॉलेज की क्लास की अवधि में लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया है चौक, जिसको कहते हैं सुधा सुधाखंड संस्कृत में, डस्टर, झाड़नी, लपेट फलकम, संकेतिका, श्यामपट और चार्ट पत्र। वर्णानाम वर्गीकरणम, यानी कि जो चार्ट आप बनाएंगे उसमें वर्डों का वर्गीकरण करके ले जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, आगे लिखा गया पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में लिखे लिखा गया सर्वे छात्रा व्याकरण से सामान्य जानन्ति, यानी कि व्याकरण के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। अब पूर्व ज्ञान के बाद आता है आपका लेसन प्लान का सबसे इंपॉर्टेंट हेडिंग, जिसको कहते हैं प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न को यहाँ पे भी लिख सकते हैं और प्रस्तावना प्रश्न को यहाँ पे भी लिख सकते हैं। इसको दो कॉलम में डिवाइड किया गया। देखिए यहाँ पे छात्राध्यापक कथन और छात्र कथन। यहाँ पे बच्चों से आप प्रश्न पूछेंगे, बच्चे उसका आंसर देने का प्रयास करेंगे और जब बच्चे आंसर देंगे तो उससे अपना दूसरा प्रश्न बनाएंगे, दूसरे प्रश्न का जो आंसर आएगा उससे तीसरा प्रश्न बनाएंगे, इस तरीके से। और कम से कम तीन प्रश्न पूछ के अपना प्रकरण निकलवा सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः प्रश्न पूछा जा सकता है अपना प्रकरण निकलवाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए पूछा गया है सर्वासु भाषासु जननी अस्ति, बच्चे बोलेंगे संस्कृतम। दूसरा यहाँ पे भाषासु प्रयुष्यन्ता ध्वनि नाम किम कथ्यन्ते, तो उसको बोलेंगे बच्चे वर्ण। तीसरा है वर्णस्य कति प्रकारेण, तो बच्चे बोलेंगे द्वि। फिर चौथा प्रश्न आएगा प्रकाश नाम नामानि किम, यानी कि उन दोनों जो प्रकार थे उनके नाम बताइए, दोनों नामों के, के ऊपर प्रकाश डालिए, तो बच्चे बोलेंगे स्वर तथा व्यंजनम। उसके बाद पांचवा प्रश्न आएगा वर्णस्य विषय भवंत अन्य की जानन्ति, तो बच्चे नहीं बता पाएंगे, समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा, संभावित उत्तर होगा। तो जैसे ही समस्यात्मक प्रश्न होगा आपको अपना उद्देश्य कथन बोलना होता है। उद्देश्य कथन आपकी अगली हेडिंग है। देखिए यहाँ पे प्रिय छात्रा अध वयं वर्ण परिचय विषय विस्तृत रूपेण अध्ययन करोति। अब बच्चों को पता चल गया कि आप उनको वर्ण विषय के बारे में पढ़ाने वाले हैं आज के क्लास में। अब उस चैप्टर को आप पढ़ाना स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए लिखा गया है प्रस्तुत करना, तो प्रस्तुतिकरण लिख लीजिए हेडिंग। उसके बाद इस तरीके से तीन कॉलम में डिवाइड कर लीजिए, छात्राध्यापक से कथन, छात्र कथन, श्यामपट कार्य। यहाँ पे पहला पॉइंट लिखिए वर्ड। वर्ड के बारे में बताइए, भाषा नाम प्रयुक्ताना ध्वनि नाम वर्ण कथ्यन्ते।
वर्ण से प्रकाश, तो वर्ण के दो प्रकार हैं, स्वर और व्यंजन। स्वरा जो स्वर है आपका वर्ण, उसको अन्य वर्णानाम सहायन बिना उच्चार्याति, यानी कि किसी अन्य वर्ण के सहायता के बिना वो उच्चारण किया जाता है। स्वर यहाँ पे है। उसके बाद त्रयोदश प्रकाशस्य सारा अस्ति। उसके बाद यहाँ पे है जितने भी स्वर हैं उनके लिख उनको लिखा गया अ आ इ ई उ ऊ री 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 ए ऐ ओ औ। स्वरस्य त्रिप्रकाशा प्रकारेण विभाजन विभाजनम, तो यहाँ पे है ह्रस्व, दीर्घ और लुप्त। यहाँ पे अ इ उ री ली री ई उ आ री ए ऐ ओ औ और लुप्त है यक्ष। वेदाना प्रयुक्ता। संयुक्त स्वर है, अ प्लस ई से मिलके आपका क्या बनता है, ए होता है, ऐ होता है, अ ए से मिलके ए होता है, अ उ से मिलके ओ होता है, अ प्लस ओ से मिलके औ होता है। ठीक है, ये संयुक्त स्वर हो गया। अब व्यंजन के बारे में यहाँ पे बताया गया है। व्यंजन में देखिए बता रहा है स्वर स्वरेण सहायन उच्चार्य उच्चारित वंत ते व्यंजना। संस्कृत वर्णानाम वर्णमाला अनुसारेण त्रि त्रिशासत थर्टी थ्री, यानी कि इसको आप अपने हिसाब से लिख लीजिए। मुझे संस्कृत देखिए सच्चाई बता दूं मैं आपको, मैं क्लास फिफ्थ तक संस्कृत पढ़ा हूँ, इसलिए मैं सही से नहीं पढ़ पा रहा हूँ। मुझसे अच्छे से आप संस्कृत की पाठ्य योजना बना रहे हैं तो उसमें कोई वो नहीं है, शर्म वाली बात नहीं है। मुझे नहीं आती संस्कृत पढ़ने, मुझसे अच्छे आप पढ़ लेंगे, तो इसलिए मैं आप लोगों को सारी चीज़ें दिखा दे रहा हूँ, जिससे आप लोग लिख लीजिए। मैं बस हेल्प करना चाहता हूँ वीडियो के माध्यम से, बस इतना आप लोग समझिएगा। आगे देखिए लिखा गया है स्पर्श वर्ण पच्चीस होते हैं, क ख ग घ अंग च छ ज झ ञ ट ठ ड ढ अ त थ द ध न प फ ब भ म। जो आता है वो भाई मैं आप लोगों को सब सही से बता दूंगा। ठीक है, मैथ पढ़ना है, साइंस पढ़ना है, बाकी जितने भी सब्जेक्ट वो पढ़ना तो वो पढ़ लीजिए मुझसे, आपको मैं अच्छे से समझा सकता हूँ। बाकी संस्कृत मैंने क्लास फिफ्थ तक ही पढ़ी है, तो थोड़ा सा दिक्कत होता है। ये सारी चीज़ देख के आप लिख लीजिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अब आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब है बोध प्रश्न, अभ्यास प्रश्न। दो कॉलम बनाए, छात्र अध्यापक क्रिया और छात्र क्रिया। इसमें बच्चों से जो अभी आपने पढ़ाया है उससे रिलेटेड बच्चों से प्रश्न पूछिए, बच्चे उसका आंसर देने का प्रयास करेंगे। पहला प्रश्न है वर्ण किम कथ्यन्ते, बच्चे बोलेंगे भाषा नाम प्रयुक्त, यहाँ पे ध्वनि ना। उसके बाद दूसरा है वर्णस्य प्रकाश संत, बच्चे बोलेंगे स्वर व्यंजन और व्यंजन च। तीसरा प्रश्न है स्वर वर्ण कथि-, कथिता कितने होते हैं, तो त्रयोदश होते हैं। चौथा प्रश्न है स्वर वर्णा कति प्रकाशाण विभा-, वि-, विभाजनम, तो बच्चों बोलेंगे त्रि यानी तीन प्रकार।
ठीक है। अब यहाँ पे देखिए मूल्यांकन प्रश्न आता है। मूल्यांकन प्रश्न में बच्चों से जो अभी आपने पढ़ाया है उससे बच्चों से प्रश्न पूछ के आप अपना मूल्यांकन करेंगे कि आपने जो बच्चों को अभी पढ़ाया उसमें बच्चों को कितना समझ में आया है, और उसी के साथ साथ आप अपना मूल्यांकन मूल्यांकन करेंगे कि जो आपने पढ़ाया है वो कितने अच्छे तरीके से पढ़ाया है, कहीं उसमें सुधार करने की ज़रूरत तो नहीं है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे मूल्यांकन प्रश्न वाले क्वेश्चन से आप कंफर्म करेंगे। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन आंसर दोनों लिखा गया है, ठीक है। पहला प्रश्न है, दूसरा प्रश्न है यहाँ पे, तीसरा प्रश्न है। आराम से थोड़ा रोक देता हूँ मैं, आप लिख लीजिए इसको। उसके बाद चौथा प्रश्न आता है यहाँ पे, ठीक है, चौथा प्रश्न है और पांचवा प्रश्न है। आशा करता हूँ आप लोगों को लिख लिए होंगे। अब मैं आगे वीडियो को बढ़ा रहा हूँ क्यों, और नहीं भी लिखे हो तो वीडियो पॉज करके लिख लीजिएगा आप इस चीज़ को। अब आता है यहाँ पे गृह कार्यम, यानी कि बच्चों को जो अभी आपने पढ़ाया है उसमें बच्चों को घर से करके लाने के लिए कोई प्रश्न दे दीजिए जिससे बच्चे घर पे जाएं, उस चीज़ को करें और उनका चैप्टर पूरा रिवाइज हो सके। तो यहाँ पे एक प्रश्न दिया गया, इसको भी आप आराम से वीडियो को रोक के या फिर ऐसे ही मैं इतना समय दे दे रहा हूँ आप लोगों को, इतना आराम से आप लिख सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का लेसन प्लान। अगर आप लोगों को आज का लेसन प्लान पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, और ऐसी वीडियो डेली बेसिस पे देखने के लिए सभी विषय का आपको मैं पाठ्य योजना यहाँ पे प्रोवाइड कराता रहता हूँ समय समय पे। तो Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन आएगा, जैसे सब्सक्राइब करेंगे घंटी का निशान आएगा, उसको दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, जिससे मैं आप लोगों की हेल्प के लिए कोई वीडियो यहाँ पे अपलोड करता हूँ। अगर बीएड कर रहे हैं आप, बीटीसी कर रहे हैं, Deled कर रहे हैं या शिक्षा जगत से जुड़े हुआ कोई भी कोर्स कर रहे हैं आप, किसी भी स्टेट के हैं, तो आप इस बात की मैं गारंटी देता हूँ कि Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने से आपको लाभ जरूर मिलने वाला है। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।